देखो इस question में क्या given है कि Arun and Vijay do a work in seven days मतलब Arun and Vijay अगर किसी काम को साथ में करते हैं साथ दिन में उस काम को खतम कर रहेते हैं If Arun does twice as much as work as Vinay in a given time मतलब जितना भी Vinay कुछ काम समझ लो Vinay एक दिन में जितना भी काम करेगा उसका double दो गुना कौन करेगा? Arun करेगा उतने इस समय में एक दिन में How long will Arun take to do the work alone? बहुत easy question है सबसे पहले देखो आप क्या करो हमें पहले पहले बता दिये कि Arun काम करता है और Vijay काम करता है तो यह दोनों जो काम को है 7 days में पहले तो इस लोग खतम कर देते हैं इतना given है फिर हमें यह बूल गया है कि जितना भी Arun does twice as much as work as Vinay ठीक है तो अगर हम इनका efficiency का ratio मानना चाहिए efficiency का Arun का और Vinay का अगर Vinay एक unit का work करेगा एक time पे तो इसी समय पे Arun कितना कर देगा 2 units of work ठीक है और अगर यह लोग 7 में काम करेंगे तो 7 में लोग कितना काम करेंगे 7 में लोग काम करेंगे 3 units इतना समझ आ गया अब हमें पता है कि Arun और Vinay साथ में कितने दिन तक काम करते हैं 7 दिन तक हमारा formula तो यह होता है work is equals to efficiency into time हमें work पता नहीं लेकिन इन दोनों की साथ में efficiency हमें बता दी गई यह कितना है 3 units और कितने दिन के लिए काम करें 7 days के लिए तो work total आ गया कितना 21 units बहुत easy था यहां तक तो अब यहीं बोला है न कि how long will Arun take to do it alone कितना समय Arun लेगा इस काम को अकेले करने के लिए ठीक है फिर से वही Arun की efficiency कितनी है 2 units वही formula लगाओ work is equals to efficiency into time total work निकल के आ है 21 units और Arun की अकेले efficiency है 2 units into time तो time की value यहां से आपकी आजएगी 21 divided by 2 days या फिर आप इसको अगर decimal में लिखना है तो 10.5 days या आपका इस question का answer हो गया आप इसमें efficiencies का ratio ऐसा मानके solve कर सकते है या फिर आप ऐसा भी इसको ले सकते थे कि इसकी efficiency अगर x हो गई वर इसकी विजय की तो Arun की कितने हो जाएगी इसकी double 2x तो ऐसे भी आपका answer बहुत easy आता बस basically efficiency इसका ही इसमें खेलता बाकी कुछ नहीं क्थ आपका रचे में हो।